BHANUPRATAPPur विधानसभा उपचुनाव में कांग्रेस और भाजपा के बीच सीधा मुकाबला होगा। कांग्रेस ने विधानसभा उपाध्यक्ष रह चुके कांग्रेस विधायक मनोज मंडावी के निधन के बाद उनकी पत्नी सावित्री मंडावी को ही उम्मीदवार बनाया है, जबकि भाजपा की ओर से पूर्व विधायक ब्रह्मानंद नेताम चुनावी मैदान में हैं। नामांकन के आखिरी दिन आज दोनों ही राजनीतिक दलों के प्रत्याशियों ने अपना नामांकन दाखिल किया। कांग्रेस की ओर से सावित्री मंडावी के नामांकन दाखिल रैली में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष मोहन मरकाम समेत अनेक नेता मौजूद रहे। नामांकन के पहले नरहरदेव स्कूल मैदान में एक विशाल आम सभा का आयोजन भी किया गया, जिसमें कांग्रेस सरकार की उपलब्धियों का बखान किया गया। इसी तरह भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी ब्रह्मानंद नेताम के साथ भाजपा प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह, नेता प्रतिपक्ष नारायण चंदेल, पूर्व मंत्री बृजमोहन अग्रवाल सहित सैकड़ों कार्यकर्ता काफिले के साथ कलेक्ट्रेट के लिए निकले। भारतीय जनता पार्टी ने इस दौरान जमकर शक्ति प्रदर्शन किया। वहीं उपचुनाव में आदिवासी समाज की ओर से 48 लोगों ने नामांकन पत्र खरीदा है।